आज की खबर बहुत इंटरेस्टिंग है। आपने थंबनेल से बहुत हद तक एक अंदाज़ा लगा लिया होगा कि फिल्म सिटी के बारे में, लेकिन ठीक है, कुछ चीज़ें जो आप थंबनेल से नहीं समझ सकते, वीडियो में आगे बने रहिए, आपको बहुत क्लैरिटी मिल जाएगी कुछ हद तक। और अगर कोई नया है तो मैं चाहता हूँ सब्सक्राइब करे बिना ना जाए। आप लोगों को पता होगा कि अभी जब से ये इंडस्ट्री का ड्रग कार्टेल, रिया, सुशांत और अभी फिर से लेटेस्ट सलमान भाई, अमिताभ बच्चन, जया बच्चन, बहुत गंदा एकदम, मतलब एक तरीके से ये निकल के आ रहा है कि बॉलीवुड की गंदगी, फिल्म इंडस्ट्री की गंदगी सामने आ रही है। और उसको साफ़ करने के लिए सबसे बड़ा और पहला स्टेप अगर कोई ले सकता है तो महाराष्ट्र सरकार है, क्योंकि महाराष्ट्र की ही बात है ये। और दूसरी सबसे बड़ी चीज़ ध्यान देने वाली ये है, हम लोगों ने कभी इस बात पे उस तरीके से गौर नहीं किया, क्योंकि शुरुआत से चलता आ रहा था तो हम सोचते हैं कि जो चीज़ पहले से चली आ रही है चलने दो, क्या ही फ़र्क पड़ता है। और इस चक्कर में कितने लोगों का हक मार लिया गया, कितनों को आउटसाइडर बना दिया गया, कितनों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, कितने टैलेंट वेस्ट हो गया और कितने टैलेंट सही समय पर रिकॉग्नाइज नहीं हुए। तो उनका उस जो उस एज का जो उनका अपना पैशन होता है, जो क्रिएटिविटी होती है, वो चली गई। अब आप उनको चालीस साल पचास साल के बाद रिकॉग्नाइज करेंगे तो कुछ नहीं मिलना है, लिटरली कुछ नहीं मिलना है। उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, इस विवाद को ध्यान में रखते हुए, और शायद प्लानिंग पहले से भी रही होगी, यूपी के सीएम Yogi Adityanath जी ने Noida में भारत की सबसे बड़ी और सबसे सुंदर फिल्म सिटी बनाने का ऐलान कर दिया है। अपनी टीम से भी बोल दिया है कि इसके लिए प्लान तैयार किया जाए। और जाहिर सी बात है, ये एक दिन की बात नहीं होती, एक साल की बात नहीं होती, इतनी जल्दी तैयार नहीं हो जाएगा, लेकिन इसके कई महत्व हैं। आप एक एस्पेक्ट ये समझने की कोशिश करिए जो मैं अभी समझाने वाला हूँ, शायद आप रिलेट करेंगे, जो कि बहुत ज़रूरी एस्पेक्ट है। हमारे देश में हर राज्य में अपनी एक फिल्म इंडस्ट्री है, अपने रीजनल लैंग्वेज के बेसिस पे, ठीक। महाराष्ट्र में मराठी इंडस्ट्री है, आ, बिहार में बिहारी, पंजाब में पंजाबी, गुजरात में गुजराती, हर जगह की, साउथ में जो तेलुगु, तमिल, कन्नड़, ये सब रीजनल लैंग्वेजेस के हिसाब से छोटी छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं। लेकिन जो हिंदी फिल्म इंडस्ट्री है, जो देश की फिल्म इंडस्ट्री है, जिसकी ओरिजिनल लैंग्वेज जो बेस अगर किसी भाषा पे है उसका, तो वो हिंदी है, और वो इंडस्ट्री महाराष्ट्र में है। ऐसा क्यों? क्या उसको नहीं ज़रूरी था कि हिंदी बेल्ट में होना चाहिए था? और शायद उस गलती को सुधारा जा रहा है, आपको ये नहीं लगता? तो अगर हिंदी बेल्ट में हिंदी फिल्म इंडस्ट्री होगी तो जो हिंदी रीजन के लोग हैं, जो असली हिंदी का टैलेंट है, जो असली ठेठ भाषा, जो भारत की भाषा का टैलेंट है, जो एटलीस्ट भारत को हिंदी से ही जाना जाता है, बाकी सारी भाषाएं तो अन्य भाषाओं में आ जाती हैं, इंपॉर्टेंस उनकी भी है, लेकिन अगर जो हिंदी भाषा है उसके जो लोग हैं जिनका जो टैलेंट है, जैसे पंकज त्रिपाठी, मनोज वाजपेयी, नवाजुद्दीन, ऐसे कई मतलब ऐसे कई लोग हैं जिनका टैलेंट बहुत समय पर रिकॉग्नाइज होना था, लेकिन उनको स्ट्रगल करते करते आउटसाइडर बनते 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 कई साल बीत गए और अब वो जिस एज में उनको रिकॉग्निशन मिला है, उनका जो पुराना टैलेंट हमने उनको किसी भीड़ में खोए हुए आदमी की तरह एक्ट करते हुए देखा है, बस टैलेंट तो तब भी था, हमने रिकॉग्नाइज नहीं किया, हमने उनको कभी फ्रंट में नहीं देखा, बॉलीवुड वालों ने कभी फ्रंट पे आने नहीं दिया। अब क्या होगा, जो जितने लोग भविष्य में एक्टिंग करना चाहते हैं, जिनको थोड़ा बहुत भी इंटरेस्ट है, जो जो बहुत समय से घिस रहे हैं कि भाई किसी तरीके से चांस मिल जाए मुंबई जाने का, तो यूपी वाले के लिए महाराष्ट्र में जाना, बिहार वाले के लिए महाराष्ट्र में जाना वैसे ही क्रिटिसिज्म और बायसनेस और पार्शियलिटी का मुद्दा बन जाता है। अगर Hindi film industry Hindi belt में रहेगी तो असली टैलेंट निखर के आएगा और तब ये जो बॉलीवुड के जो चट्टे बट्टे हैं, जो मुंबई का जो आपको प्रोडक्ट दिखता है, उनको जब स्ट्रगल करना पड़ेगा तब उनको समझ में आएगा कि जो हम भेदभाव करते थे, जो हमने सबको रोक के रखा, टैलेंट को कभी आगे बढ़ने नहीं दिया, अब हमारी बारी है वही स्ट्रगल फेस करने। हम उतना भेदभाव नहीं करेंगे, वो बात नहीं कह रहा हूँ मैं, लेकिन जो स्ट्रगल होता है किसी और स्टेट से किसी और स्टेट में आना, नई जगह पर ढलना, भाषा में ढलना, और आखिर देखो एक्चुअली परफॉर्म तो हिंदी में ही करना है, तो फ़ायदा उनको होगा, लेकिन उनको थोड़ा वो स्ट्रगल की अहमियत समझ में आएगी। और यहाँ वालों के लिए बहुत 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 बड़ी अपॉर्चुनिटी है, बहुत बड़ी। और अब तो मुकेश छाबरा का भी ऑफिस खुल चुका है लखनऊ में, तो यूपी में दोनों चीज़ें, कास्टिंग भी हो जाएगी और फिल्म भी बन जाएगी, तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी खुल रही है तरह तरह के लोगों के लिए, तो इससे बहुत सारी जॉब भी क्रिएट होगी। खैर मैं जानना चाहता हूँ कि कितने लोग ऐसे कितने लोग देख रहे हैं जो इस बात का इंतज़ार कर रहे थे, जिस जिनको इस बात से खुशी होगी, जिनको इस बात से काफ़ी लाभ मिलेगा, जिनको योगी गवर्नमेंट का ये स्टेप पसंद आया, वो कमेंट में बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करिए। चैनल पे आप पहली बार हैं या फिर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।